अलो इस्टूदेंट स्वागत आपका हमारी यूट्व चैनल में टर्गेट बेमोले से इस चैनल पर बोड इव्जाम, आज टी, जेई, नेट, सेम्स, के यंदी, मिलियों से शाथ रोगी तियारी करहे जाती है इस चैनल के मैथ, फिजिस, कमेस्ट्री, बाई, वल, इंग्लि जिसे हम लोग डिटर्मिनार्ट कहते हैं और इसमें जैसा कि विवित प्रस्नावली चलदा था और इसमें हम को स्ट्री नमबर 13 से स्टाट करेंगे ठीक, तो देखिए इसमें कि दिया हुए हमें कि इतना बराबर जो है, इतना सीध करना है, ठीक, तो यहां पर ध्यान कि सबसे पहले हम लोग LHS लेंगे, तो यह हमारा LHS और यह क्या कराता है? RHS, तो सबसे पहले फर्स्ट आफ फाल जो दिया हुआ है, बो लिख लिए आ जाता है, तो हम यहां पर लिखेंगे कि छुकी सिध करना है, इतना बराबर इतना, तो यह हमने लिख लिया, अब इसमे B plus C into A B plus B C plus C है, तो यहां पर हम लोग क्या करेंगे, कि थोड़ा सा ध्यान देंगे आप, यह 3 A है, उसमें से मैंने इस A को जोड़ दिया, कहने का मतलब यह है मेरा, कि यहां पर मैं लिख क्या आपको दिखा दे रहा हूँ, कि मैंने क्या किया, कि 3 A ले लिया, फिर प्लस क C को, यह plus का सिंबल लगा दिया, मानस A plus B को, फिर उसके बाद, इस मानस A मानस A plus C को जोड़ेंगे, plus bracket में, bracket लगा देंगे, क्योंकि यह minus है, मानस A plus C, अब यहां पर ध्यान देंगे कि इसको हम हल कर रहे हैं, तो यहां पर यह 3 A हो जाएगा, मानस प्लस क्या हो जाएगा, ऐने, plus, minus, minus A, यह plus, यह plus C हो जाएगा, अब यहां पर ध्यान देजिएगा कि यह 3 A है, यहां पर minus A, और यह minus A, दोनों मिलेगा तो minus2 A हो जाएगा, और 3 A मिलेगा से minus 2 A घट गाट तो खितना बचेगा, A, उसके बाद यह plus B बचा, उसके बाद यह plus C बचा, ठीक, तो हमन यहां पर लिख दिया कि इसका मतलब क्या किया हमने कि यह वाले पर यानि कि यह पूरा जो है C1 का लाएगा और C1 पर हमने काम किया C1 पर क्या किया यानि 3A फिर प्लस A मानिस A प्लस B करेंगे फिर प्लस A प्लस C करेंगे तो यहां पर हमारा क्या मिलेगा A प्लस B प्लस C उसी परकार जब ये वाला में ये वाला प्लस ये वाला किया जाएगा हमारा A प्लस B प्लस C बचेगा उसी परकार मानेस A पलस C में हम मानेस C पलस B और 3C जोड़ेंगे तो हमारा फिर हमारा A पलस B पलस C मिलेगा और उसके बाद देखिए यहाँ पर कि C1 पर जब काम कर रहे हैं तो C2 और C3 उसी पर उतर जाएगा यानि दूसरा कॉलम और तीसरा कॉलम हमारा उसी पर उतर जाएगा अब उसके बाद देखिए कि यहाँ पर हमें तो बाहर निकालना है न सिद्ध करना में A पलस B पलस C है न तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि C1 से A पलस B पलस C common करने पर,c1 यानी पहले kolum से फॉ पहले kolum में सभी में ución पलस by plus c है वे उस्कारद हमने निकाल लिया हुए निकालने के फाद यहाँ पर 251 इसब उसी तरह उतर जाएगा थीक ? इतना आपको समझ में आ रहा होगा, अब देखिए कि अब क्या करते हैं हम लोग, कि इसमें का 2 गोवे जिरो बना देते हैं, यानि यह वला जिरो और यह हम लोग क्या करेंगे, मतलब इन तीनों में से कोई 2 गोवे जिरो बना देंगे, तो हम यहां पर लिखेंगे कि R1 पर काम कर रहे हैं, किस पर? यह R1 पर, यानि पहले पंक्ति पर, तो पहले पंक्ति पर हमने क्या किया कि पहले पंक्ति पर काम करेंगे, पहला मानेस दूसरा, यानि इसमें से यह वला घटा देंगे, तो यह 0 हो जाएगा, उसके पस्याद साम दीजेगा मोन में से वनघ हैंगे तो यहां पर जिरू आजायगा ठिक उसके बाद फिर इसमें से यहां से यह वह गहां यहां फिर यहां से यहां पर जिरू ओगा ठीक कि R2 में से हमें R3 को घटाना है तो 2-1, sorry, 1-1 करेंगे तो यहाँ पर क्या जाएगा, 0 तो हमने लिख दिया है, यहाँ पर 0, क्योंकि आपको दिखाई दे रहा होगा, उसके बाद फिर 3-2 में से यह बला जब घटाया जाएगा, तो बचेगा हमारा 2B प्लस C, उसके बाद माइनस B प्लस C में से 3C जब घटाया जाएगा, तो माइनस B, माइनस 2C बच जाएगा, और देखिए जैसा कि हम R1 और R2 पे काम किये हैं, R3 पे नहीं किये हैं, तो R3 उसी तरह उतर जाएगा, इस तरह आपको दिखाई दे रहा है, ठीक, अब उसके बाद फिर C1 के according हम लोग क्या करेंगे, expand कर देंगे, यानि कि C1 यानि पहले column के अनुदीस हम लोग प्रसर कर देंगे, तो आईए हम इसको लिख लेते हैं, दिखा रहे हैं हम आपको, तो यहां पर ध्यान देजिएगा कि हमने ये फिर से दुबार उतार लिया है, ताकि आपको पूरा अच्छी तरह से समझ में है, सामने है ना, तो हमने लिखा कि C1 के साफ एक्छ बिस्थार करने पर, फिर मैनिस, ये क्यों होता है, ये सारा हमने बेसिक कॉंसप्ट का वीडियो बना के और पूरा सेपरेट तरीके से डाल दिया है अपने यूट्यूब चैनल बे, तो उससे भी अगर आप देख लेते हैं, तो बहुत ही बढ़िया हो जाएगा, और मैं इसके तेजी से वर्किंग कर रहा हूँ, पूरा का पूरा, मैं सोच रहा हूँ के पूरा, 12th कलास का, मैथमाटिक्स, फिजिक्स, कमेश्टी, सारा का सारा वीडियो जो है, हमारा जो टीम है, उसी पर गाम कर रहा है, तो चैनल पे, अगर आप रहना चाहरा है, तो सब्सक्राइब कर लिजेगा, जिस से आपको वेनिफिट बहुत काफी होगा, ठीक है, आगे आपकी मर्जी है, उसके बाद ये मैनस जीरो हमने ले लिया, उसके बाद फिर, जीरो में भी कोई भी संख्या कंसीडर करेंगे, तो उसके साथ गुना करने पर जीरो ही होता है, फिर उसके बाद, ये वन आ रहा है, तो अब देखिए, यहां पर मानस यहां पर क्या जाएगा, प्लस, तो यहां पर प्लस वन हम लिख लिए वन लिख लिए यह प्लस किस पर डिपेंड करता हो मैनिस यह इस पंक्ति और किस स्थम का है इसलिए इस पर निर्भर करता है तो यह वन जब लेंगे तो ये वाला पूरा यानि ये पूरा का पूरा पंक्ती को छोड़ देंगे और ये जिस कॉलम में है उस सभी मतलब अवियो को छोड़ देंगे उस कॉलम के सभी अवियो को तो इसको भी पूरा छोड़ देंगे तो यह यहां पर आप देख सकते हैं, ब्रैकट मैंने लगा दिया है, फिर मानेस, उसके बाद फिर इसका गुणा इसमें करेंगे, तो यहां पर आमने लिख दिया है, 2B प्लस C into मानेस A प्लस B, तो यहां पर आपको दिखाई पड़ रहा होगा, अब यहां पर ध्यान देजाएगा थोड़ा सा, अब यहां पर ज्या करना है, कि यह वाला हमने उसी तरह लिख लिए, उसके बाद यह 0 में से 0 घटाईएगा, या जोड़िएगा, कोई फरक नहीं पर ताई, यह हड़ जाता है, अब यह 1 का इंस हभी में गुना कर देंगे तो इतना ही होगा, अब ध्यान देजेए, कि minus A का minus B में गुना होगा, तो यह minus je minus plus होजाएगा, तो यहां पर लिख दिया हमने AB, उसके बाद देखिए, कि minus A का इसमें भी होगा, मानश 2C में, तो ये मानस और ये मानस, फ्लस, हो जाएगा, तो फ्लस, two ac हमने लिख दिया, चाहे 2C ये भी लिख सकते हैं, कोई दिक्त नहीं है. अब उसके बाद ये पहले से कर लिए अब दूसरे बाले से करेंगे तो मानिस 2B का मानिस B में होगा तो मानिस मानिस प्लस 2B में B का होगा तो B स्क्वार 2B स्क्वार हो जाएगा ओके प्लस 2B स्क्वार उसके बाद फिर ये मानिस 2B का जो है मानिस 2C में होगा तो यह मानिस और यह मानिस प्लस हो जाएगा और दो दुना चार B C हो जाएगा तो यहाँ पर लिख दिया हमने प्लस 4 B C उसके बाद यह मानिस हमने उसी तरह लिख लिए इस 2 B का जो है मानिस A में गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा मानिस 2 A B उसके बाद फिर 2B का जो है B में करेंगे तो प्लस 2B स्क्वार फिर C का जो है मानिस A में करेंगे तो मानिस A C उसके बाद C का B में करेंगे तो प्लस B C अब उसके बाद अब देखिए ध्यान से कि ये ब्रैकट जब हटाएंगे ना तो मानेस का सब में गुना होगा मानेस सबसे मिलता है तो हमने यहां पर लिख लिए यह वाला उसी तरह फिर यहां से लगा यहां तक हमने उसी तरह लिख दिया है अब उसके बाद फिर यह मानेस यह मानेस क्या हो जाएगा तो plus AC फिर ये minus ये plus क्या हो जाएगा minus BC तो अब यहाँ पर ध्यान देजेगा कि ये 2B square और यहाँ पर प्लस 2B square कटा दिया है हम अब उसके बाद जो बचा है वो उसी तरह लिख लेंगे तो यहाँ पर ध्यान देजे कि AB यहाँ पर है और AB 2AB यहाँ पर है तो 2AB और 1AB कितना हो जाएगा 3AB तो हमने लिख लिए 3AB फिर उसके बाद 2AC यहाँ पर है और plus AC यहाँ पर है तो क्या हो जाएगा plus 3AC उसके बाद फिर plus 4BC में से 1BC घड़ाय जाएगा तो 3BC बच जाएगा तो हमने लिख लिए प्लस 3 PC नाव यह वाला उसी तरह उतर लेंगे इन सभी में से 3 common कर लेंगे तो common होगे हमारा फिर इसमें क्या बच्याएगा AB प्लस BC पर लिख दीजे फिर प्लस AC यहाँ पर लिख देंगे कोई दिकत ने CA भी लिख सकते हैं अब इसको अच्छी तरह से 3 आगे कर लेंगे तो 3 आगे होगे हमारा 3 into A plus B plus C into A B plus BC plus CA और यह हमारा क्या है RHS तो हम यहाँ पर लिख देंगे so LHS is equal to RHS proved चलिए question number 14 देखते हैं तो इतना यह समझ में आया होगा तो अब देखेंगे हम लोग question number 14 और जैसा कि हमें सीध करना इतना बराबर 1 तो यहाँ पर लिख लेंगे कि चुकी जो दिया हुआ है तो हम लोग लिखेंगे कि चुकी दिया है कि सीध करना है कि इतना बराबर क्या 1 तो हम यहाँ पर लेंगे LHS और RHS करके निकालेंगे तो चलिए हम LHS ले लिए रहे हैं इसका तो यहाँ पर हमने ले लिया LHS अब यहाँ पर ध्यान दिजिएगा कि सबसे पहले यहाँ पर क्या रूल लगाएं यहाँ पर कुछ भी रूल नहीं लगाना है बस थोड़ा सा ध खटा दिया जहाए तो यह 0 हो जाएगा जब 0 होbay तो असान हो जाएगाँ अब आगे को भी 0 करने का कोशिस किजिए तो हमने लिखा इसमें भी 3 का गुरा अप फिर R1 में यानि पहले पंक्ती में हमने 3 का गुना किया फिर इसमें से घटा दिया तो ये भी 0 हो जाएगा तो आईए हम इस पे लिख लेते हैं कि R1, sorry, R2 पर काम करेंगे R2, minus 2, R1 यानि कि पहले पंक्ती में 2 का गुना करके दूसरे पंक्ती में से घटा देंगे तथा R3 पर अब काम करेंगे यानि तीसरे पंक्ती पर तीसरे पंक्ती पर क्या करेंगे कि R1 पर 3 का गुना करके R3 में से घटा देंगे तो लिख दिया हमने वही R3 पर काम करेंगे R3, minus 3, R1 अब परियोग करने पर यह हमने लिख दिया अब उसके बाद देखिए कि इसमें दो का गुना करके इसमें से घटाना था तो यहां पर क्या जाएगा जीरो सो हमने लिख लिए यहां पर जीरो उसके बाद इसमें दो का गुणा करना है इसमें और इसमें से घटाना है तो दो एक कम दो हो जाएगा फिर फिर प्लस दो पी हो जाएगा यहां पर हमने क्या बोलग कि यह इसमें दो का गुणा करके और इसमें से घटाना है यानि आर टू हो जाएगा है यहां से यह से कोई लेना देना नहीं है कि अब इसके बाद फिर इसमें भी 2 का गुना करेंगे इन विमें जब 2 का गुना करेंगे तो सबी में तो यहाँ पर गटाएगा देखे तो चार में उसमें के बाद सिमें इसमेंसे घटाहना है तो हमने 3 का ग монμη ऋधना करके इसमें इसमेंगा तो यह भी पॉर्ट्ण क्या होगा दूंफ तो इसमें घटाहना है तो 3 का गarakते हैं के ऑल perspectives क्वेकरें तो 3 कम से 3 उसके बाद खें तीन क फिर हैंने 3P में से मैनिस 3P किया जाएगा तो क्या होगा कट के कतब तो यहां पर क्या बचेगा 3 उसके पस्चाथ अब इसमें भी 3 का गुणा करेंगे तो 3 हो जाएगा और 10 में से 3 घटाया जाएगा तो 7 बचेगा हमारा फिर 3 का P में गुणा किया जाएगा तो 3P हो जाएगा 3P को 6P म हमने लिख दिया फिर उसके बाद 3 Q में से इस Q में 3 का गुणा करके घड़ाएंगे तो यह पोर्ट्शन भी ठताओं हो जाएगा तो यह इतना होगा ठिक आपको समझ में आ रहा होगा अब यहाँ पर ध्यान दिजिए कि C1 के अनुदिश हम लोग प्रसार कर लेंगे तो आईए हम लोग प्रसार करते हैं तो हमने यहाँ पर लिख दिया कि C1 के साफ एक्षभी स्थार करने पर C1 का मतलब तीसरे कॉलम के अनुदिश तो यहाँ पर ध्यान दिजिएगा कि 1 ले लेंगे और यह तो जैसा कि 0-0 है तो कोई दिकत नहीं है उसके बाद अब देखिए कि 1 हमने जब लिया तो गुणा करेंगे 1 में 7 प्लस 3 पी का तो कितना हो जाएगा 7 प्लस 3 पी इसका गुणा 1 में होगा तो कितना होगा 7 प्लस 3 पी उसके बाद फिर माइनस लगाते हैं तो 3 का गुणा इसमें करेंगे तो 2 प्लस पी में तो 3 इंटू 2 प्लस पी हो जाएगा फिर उसके बाद इसको ब्रेकट लगा देंगे हम लोग मैनस कब क्या होगा जिरो आएगा तो यहां पे लिख दिया मैनस जीरो कि प्लस यह तीसरह हिसरा है इसलिए और लिए पर रोचक्टर यह अगर्यू still वाध होगे अगर नहीं पढ़ेंगे तो उसका बात ही अलगा तो उसके लिए आप सुरू से पढ़ें ताकि आपका पूरा यहां पर प्लस है यहां पर मिनस है तो मिनस प्लस मानस हो जाता है फिर मानस 3 का स्वल्स में गया तो मैनस ठीक प्लस 3 मैंस 3 ृओ देखी है प्लस 3 कट जाएगा excited बचेगा क्या 1 into 7 plus 7 minus 6 थिक तो अब ध्यान दिजिए कि यहां पर हम क्यों क्या लिख लेंगे 7 minus 6 6 है न तो यहां पर हमने लिख लिए है साथ में से अब 6 घटा देंगे तो कितना बचेगा 1 और यही को हमें लाना था अब ध्यान दिजिए कि question number 15 हमें सीध करना इतना बराबर 0 तो सबसे पहले हम लोग ले लेंगे यहां पर तो लिख लेंगे कि चुकी सीध करना है हमें क्या सीध करना है कि इतना बराबर 0 तो हम यहां पर लेंगे LHS सो हमने यहां पर ले ले लिया है अब यहां पर LHS लेने के बाद एक formula आपको ध्यान रखना है कि यहां पर और इसमें यानि पहले column में दूसरे column में कोई problem नहीं लेकिन तीसरे कॉलम में देखिए इसमें दिया है कॉस इंटू कॉस अलफा प्लस डिल्टा फिर दिया है कॉस बीटा प्लस डिल्टा फिर कॉस गामा प्लस डिल्टा ऐसा दे दिया है यह हमारे डिल्टा है खिक अब उसके बाद ध्यान देजिए कि यहां पर आपको 11th कलास मे एक सुत्र बताया गया होगा आप तिरकुण मेती है फलंद के बारे में जब आप अध्यान किया होंगे तो वहाँ पर बताया गया होगा आपको सुत्र क्या बताया गया होगा कि कॉस A पलस B बराबर cos A into cos B minus sin A into sin B तो यहाँ पर यह तिनों में वही हम लोग apply करेंगे तो यहाँ पर ध्यान दिजेगा कि जहाँ जिसका पहला वाला दूसरा वाला कौन होगा उसको according यहाँ पर A और B के जगा पर रख देंगे तो हमने यहाँ पर लिख दिया यह वाला और यह वाला हमने लिख लिए उसी तरह अब इसके पराबर फोरमुला लिखेंगे तो cos A plus delta पराबर क्या हो जायगा Cos A into cos delta minus sin alpha into cos sin delta उसके बाद फिर cos beta plus delta पराबर क्या हो जायगा cos beta into cos delta minus sin beta into sin delta Now, अब cos gamma plus delta पराबर क्या हो जाएगा तो cos gamma into cos delta minus sin gamma into sin delta उसके बाद अब ध्यान देजे कि आपको पिछले वीडियो लेक्चर में हमने पढ़ाया था कि जब भी किसी भी सार्णी में या determinant में कोई भी किसी भी अस्तम का अभयोव में अगर plus या minus हो तो उसे दो determinant में हम लोग divide कर सकते हैं यानि कि उसे अलग अलग में चिन लगा कर लिख सकते हैं सो हमने यहां पर लिख दिया है कि ये वाला और ये वाला हमने इसमें भी लिखा है और इसमें भी लिखा है ठीक मतलब कि ये पहले वाले determinant में हमने ये पहला column और दूसरा column लिख लिया, अब ध्यान दिजेगा कि यह पूरा में से, तो यह वाला हम, इधर का हिस्सा एक साइट लिख लेंगे, उसके बार अब दूसरे डिटर्मिनांड में, जैनी यह वाले दूसरे असाने में, हम लोग यह वाला portion और यह वाला portion तो दुनों में लिखना है यानि इसमें भी और इसमें भी हमने लिख दिया फिर यहाँ पर बीच में minus है सो हमने यहाँ पर minus लगा दिया उसके बाद यहाँ पर क्या है sin alpha into sin delta उसके बाद sin beta into sin delta फिर sin gamma into sin delta यह हमने लिख डाला, ओके, अब यहाँ पे लिखने के बाद, अब यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे क्या, देखिए यहाँ पे common क्या है, यहाँ पे cos delta, cos delta, cos delta, यानि कि C3 से cos delta common है, यहाँ पर देखिए, दूसरे वाले determinant में, यहाँ पे sin delta, sin delta, sin delta, तो हम लोग लिखेंगे कि पहले साणने यानि ये पहला डिटर्मिनाट से C3 से यानि कि पहले साणने के C3 से यानि तीसरे कॉलम से Cos Delta, Cos Delta तो था दूसरे साणने से यह वाला दूसरा साणने है इसके C3 से Sign Delta Common करने पर यह हमने लिख डियला आपको समझाने के लिए अगर नहीं भी लिखते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है तो हमने यहाँ पर common कर लिया तो common करने के बाद अब देखे कि यह वला और यह वला उतना ही उतार जाएगा उसके बाद यहाँ पर क्या बचेगा cos alpha, cos beta, फिर cos gamma यह हमने लिख दिया फिर minus का सिंबल है अब दूसरे साडनिक में से sin delta हमने common कर लिया यह वला पोर्टसन यह वला पोर्टसन फिर यहाँ पर क्या बच जाएगा sin alpha, sin beta, sin gamma यह हमने लिख दाला अब उसके बाद देखिए कि पहले साडनिक में यानि कि यह पहले साडनिक में इसमें देखिएगा कि यह वला चीज यानि कि cos alpha, cos beta, cos gamma इसके बराबर है यानि कि cos alpha, cos beta, cos gamma के तो अब ध्यान देजे कि अगर मैं यहाँ पे अगर एक और काम अगर अपना हूँ कि C2 में से C3 घटा दोते यह पूरा पोर्टसन जीदो और आप जानते हैं कि कि किसी भी साडनिक का कोई एक असम या एक पंक्ति का सभी अवयोज सुनने होते हैं तो उसका जो determinant का मान होता है वो भी सुनने के बराबर होता है तो उतना ना करके हम के वल खली यह लिख देंगे कि पहले साडनिक में C2 बराबर C3 है दूसरे साडनिक में जो है यह C1 बराबर क्या है हमारा C3 है तो यहाँ पर ध्यान देजे कि पहले साडनिक में क्या है C2 बराबर C3 दूसरे साडनिक में क्या है C1 बराबर C3 यानि यह और यह बराबर है तो यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा इसका जो है मान 0 हो जाएगा और इसका भी मान 0 हो जाएगा यह हमने गुर्धर्म में बता रखा है तो यहां पर ध्यान देजिए कि cos delta into 0 minus sin delta into 0 अब 0 का इन सभी में गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा 0 minus 0 बराबर 0 तो यह हमारा RHS है तो अब नेक्स्ट वीडियो में आप से मिलते हैं धन्यवाद कि यह दिए चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे बैल आइकन को हिट कर दे और वीडियों पसांद आया हो तो लाइक कर दे और शेर भी में जरूर करें धन्यवाद